राम राम, सनातन धर्म की जय और सभी को मेरा साधुवाद। एक फेक मैसेज व्हाट्सएप पर जो है सर्कुलेट हो रहा है। मैं आपको बता दूं कि अभी अभी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा एक ट्वीट किया गया है जिसमें यह लिखा गया है कि एक फेक मैसेज जो है व्हाट्सएप के अंदर रिगार्डिंग LokSabhaElection2024 को लेकर ये एक फेक मैसेज सर्कुलेट हो रहा है। ये फेक मैसेज है जिसके अंदर कुछ इलेक्शन की नोटिफिकेशन आई है, पोलिंग डेट्स आई हैं, काउंटिंग आई है। इस तरह की अभी तक कोई भी अपडेट नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इसे जो है फेक मैसेज करार दिया है। आप देख सकते हैं अभी अभी ये एक ट्वीट आया है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने यह कहा है कि इस तरह का जो भी एक मैसेज सर्कुलेट हो रहा है व्हाट्सएप के ऊपर वो फेक है। किसी तरह की भी अभी तक कोई भी इलेक्शन की dates election commission of India ने नहीं अनाउंस की है। जब भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया किसी तरह की भी डेट अनाउंस करता है इलेक्शन को लेकर तो वो प्रॉपरली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है और प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ही इस तरह से जो है कुछ इलेक्शंस की डेट्स को जो है आगे सर्कुलेट किया जाता है। लेकिन एक मैसेज आ रहा है व्हाट्सएप के ऊपर जिसके ऊपर लिखा हुआ है 2024 जनरल इलेक्शन डिटेल्स, 12 तारीख को इलेक्शन नोटिफिकेशन, 28 को नॉमिनेशन, 19 को पोलिंग डेट, 22 को काउंटिंग, 30 को फॉर्मेशन ऑफ न्यू गवर्नमेंट। ये एक फेक मैसेज है। मैं सभी से कहूंगा कि इस तरह के फेक मैसेज को मत सर्कुलेट करें। ये व्हाट्सएप ग्रुप्स में जो है फेक मैसेज सर्कुलेट हो रहा है। ये पूरी तरह से एक फेक न्यूज है। फेक न्यूज को मत आगे बढ़ाइएगा। इस तरह की न्यूज जो है कई बार आती है और खास करके इलेक्शंस के ही दिनों में इस तरह की न्यूजें जो है आपको देखने को मिलती होंगी। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि ये एक फेक न्यूज है और इस फेक न्यूज को मत आगे भी फॉरवर्ड करिएगा, क्योंकि इसके, इसको लेकर आपके ऊपर जो है एक्शन भी हो सकता है। वो लोकसभा इलेक्शंस को लेकर व्हाट्सएप के ऊपर फेक नोटिफिकेशंस जो है जारी हुई हैं और उसके अंदर फेक इंफॉर्मेशन दी जा रही है कि किसी तरह की कोई काउंटिंग की डेट आई है वगैरह वगैरह। लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो Twitter हैंडल है उन्होंने अभी अभी ये ट्वीट किया है कि एक फेक मैसेज शेयर किया जा रहा है व्हाट्सएप के ऊपर रिगार्डिंग इलेक्शंस डेट जो लोकसभा इलेक्शंस को लेकर है। और साथ ही में ये कहा गया है कि ये फैक्ट चेक है कि इस तरह के मैसेज फेक होते हैं, किसी तरह की कोई डेट अनाउंस नहीं की गई है। इलेक्शन जब भी अनाउंस होंगे उसके लिए proper election commission of India जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है। तो कृपया करके फेक मैसेजेस के ऊपर बिल्कुल भी आप ध्यान मत दें। ये एक फेक मैसेज है जो सर्कुलेट हो रहा है इस समय सोशल मीडिया के ऊपर व्हाट्सएप के माध्यम से। राम राम, सनातन धर्म की जय और सभी का साधुवाद।